दोस्तों, कभी हाईवे पे ट्रैवल किया होगा, किसी हाईवे पे गए होगे गाड़ी में आप, तो कई बार क्या होता है, सड़क पे गड्ढे आ जाते हैं, ज़्यादा बड़े नहीं, छोटे गड्ढे आ जाते हैं। तो कहीं ड्राइवर क्या करते हैं, स्पीड में गाड़ी चल रही होती है और गड्ढा देखते ही गाड़ी पे एकदम से ब्रेक मार देते हैं। किस लिए? कि धचका ना लगे। लेकिन दोस्तों, वो इस बात का एहसास नहीं करते कि आप स्पीड में हाईवे पे चल रहे हो, आपने अगर एकदम से ब्रेक मार दिया, जो आपके पीछे ट्रक आ रहा है या गाड़ी आ रही है स्पीड में, वो ब्रेक नहीं मार पाएंगे, आपकी गाड़ी को उड़ा देंगे। एक छोटे से गड्ढे से बचने के लिए लोग इतना बड़ा रिस्क ले लेते हैं कि पीछे आने वाला ट्रक या गाड़ी उनकी गाड़ी को उड़ा दे, जान पे बना है। और इस बात का एहसास भी नहीं करते क्योंकि किस्मत उन्हें अपने आप बचा लेती है, उनकी मृत्यु, उनकी परेशानी नहीं लिखी होती है। जब तक इंसान इस चीज़ से सफ़र नहीं करता, इस वजह से उसका एक्सीडेंट ही नहीं हो जाता, तब तक उस बात का एहसास ही नहीं कर पाते। तो दोस्तों, ये गलती सिर्फ एक सिंबल है हमारे इमोशनल थॉट प्रोसेस का, हमारी सोच में जो गलती है उसका। दोस्तों, ये एक कॉमन ह्यूमन टेंडेंसी है। अक्सर क्या होता है, हम एक पल की परेशानी में या कुछ पलों की परेशानी की वजह से, सिचुएशन की वजह से इतने बड़े, इतने स्ट्रॉन्ग फैसले ले लेते हैं जो हमारे जीवन को बहुत लंबे टाइम तक अफेक्ट कर सकते हैं या करते हैं। जीवन के छोटे-छोटे गड्ढों में हम इतने बड़े डिसीजन ले लेते हैं कि जिनका अंजाम हमें लंबे समय तक भोगना पड़ सकता है दोस्तों, और एहसास भी नहीं करते क्योंकि हम सिर्फ उस पल में जी रहे हैं। तो दोस्तों, ये जो रिएक्शंस होते हैं ना, किसी भी स्टिमुलाई पर कोई सिचुएशन आके खड़ी हो गई, आप रिएक्ट कर रहे हो, इनमें बहुत ताकत होती है। ये कर तो आप कुछ पल में रहे हो, लेकिन इनका इंपैक्ट लंबे समय तक चल सकता है। आपको किसी इंसान पे गुस्सा आया, किसी ने आपको गाली दे दी, बहुत गुस्सा आया, मेरे घर वालों को गाली दी, मेरे घर वालों का नाम उछाला, गुस्से में आप पागल हो गए, आपने उस इंसान के पेट पे खींच के मुक्का मार दिया। अब कहीं केस में क्या होगा, कुछ नहीं होगा, उस इंसान के थोड़ी सी चोट लगी, उसने आपको मारा, एक दूसरे के कपड़े फाड़ोगे, पुलिस आएगी, लोग हंसेंगे, मैटर खत्म हो जाएगा। लेकिन क्या आपको पता है कि आपके एक मुक्के से इंसान का शरीर इतना कॉम्प्लेक्स होता है कि उस इंसान की मृत्यु भी हो सकती है। कई बार तीन चार मंजिल से गिरने के बाद इंसान की मृत्यु नहीं होती, लेकिन कई बार सिर्फ एक मुक्के से इंसान की मृत्यु हो जाती है। पूरे जीवन आपको उस हादसे का अंजाम भोगना पड़ेगा, उस दो पल के रिएक्शन का, जहां आप पूरी तरीके से गलत भी नहीं थे, उसका अंजाम भोगना पड़ेगा। आपकी अपने पति या पत्नी से लड़ाई हो गई, थोड़ी सी लड़ाई बढ़ गई, कुछ गलत शब्द आपने बोले, कुछ गलत शब्द उन्होंने बोले, आप पागल से हो गए, इसने मुझे गलत शब्द बोल दिए, तू तड़ाक कर दी। आपने उनसे बोल दिया कि मेरे जीवन से दूर चले जा।
तुझ जैसे इंसान से मैं रिश्ता नहीं रखना चाहता, मैं तुझसे रिश्ता तोड़ दूँगा। जबकि आपको पता है कि आपको रिश्ता नहीं तोड़ना, गुस्से में आपने बोल दिया उनको डराने के लिए या धमकाने के लिए। लेकिन दोस्तों, ये जो आपने अपने मुंह से बात निकाली ना, छोटी सी बात निकाली है रिएक्शन में, पूरे जीवन ये उस इंसान को याद रहेगी कि आपने रिश्ता तोड़ने की बात की थी, मतलब आप आगे रिश्ता तोड़ सकते हो, ये संभावना मौजूद है। जबकि लड़ाइयाँ हर दंपत्ति में होती हैं, दो लोग नज़दीक होंगे लड़ाइयाँ होंगी, कई बार ज़्यादा भी हो जाती हैं। लेकिन जो शब्दों का चयन हम सही नहीं कर पाते, कुछ गलत शब्द निकाल देते हैं, वो लाइफ लॉन्ग उस रिश्ते में खटास डाल देते हैं। क्यों? सिर्फ हमने कुछ पलों के गुस्से में रिएक्शन दिया था और बाद में हम ही अफसोस करते हैं, यार मैंने क्यों बोला। तो दोस्तों, हमारा जीवन, हर आम इंसान का जीवन ऐसे रिएक्शन से भरा पड़ा है जहां हम चंद पलों की प्रॉब्लम सिचुएशन के लिए बहुत स्ट्रॉन्ग एक्शन ले जाते हैं, चाहे वो करियर को लेके हो, रिश्तों को लेकर हो, गुस्से में हो, ज़्यादा इमोशनल होके हो, ऐसे रिएक्शन एक आम इंसान दे देता है। ज़्यादातर वो इंसान बच जाता है, कुछ ऐसी परिस्थिति हो जाती है कि उस रिएक्शन का इम्पैक्ट नहीं झेलना पड़ता। लेकिन दोस्तों, जो इंसान उन रिएक्शंस का इम्पैक्ट झेलता है, उसका दिल जानता है एक पल की गलती के लिए पूरा जीवन भुगतना पड़ता है। पता नहीं कितने अनगिनत पलों तक उसके लिए रिग्रेट करना पड़ता है। भगवान ना करे कि ऐसा दिन किसी की ज़िंदगी में आए, किसी के जीवन में आए। इसलिए मैं सबको समझाता हूं, कोई भी रिएक्शन दो, कुछ पल सोच के दो। सिर्फ कुछ पल ये सोच लो कि ये इस पल में जो गुस्सा आया है, इस पल में जो हादसा हुआ है, सिचुएशन आई है, जो इमोशनल बिल्डअप हो रहा है मेरे दिमाग के अंदर, मैं अपने दिमाग पर से कंट्रोल खोता जा रहा हूं, और जो रिएक्शन मैं देने वाला हूं उसका मेरी लाइफ पे, आने वाले सालों पे क्या फ़र्क पड़ सकता है, क्या नुकसान हो सकता है, क्या फ़ायदा हो सकता है। सिर्फ चंद पल लगा के इस बात को सोचना और थोड़ा सा ठंडा होके अपना रिएक्शन देना, बिल्कुल गर्मी में रिएक्शन नहीं देना। सिर्फ एक्सट्रीम जो सिचुएशन हो सकती है आपके इस रिएक्शन से, उसके बारे में सोच लेना। किसी इंसान की मृत्यु हो सकती है, किसी इंसान से परमानेंटली रिश्ता टूट सकता है, आपकी जॉब जा सकती है, आपका काम छिन सकता है, पढ़ाई छिन सकती है, जो भी हो जाए, जो एक्सट्रीम सिचुएशन है एक बार उसके बारे में सोच लेना। अपने आप आप थोड़े से नॉर्मल हो जाओगे, इमोशंस कमज़ोर पड़ जाएंगे और एक सही रिएक्शन दोगे। मैं ये नहीं कह रहा वीक रिएक्शन दो, डर जाओ, भाग जाओ, लेकिन समझदारी वाला रिएक्शन दो, मैच्योरिटी वाला रिएक्शन दो, एक्शन ओरिएंटेड काम करो, रिग्रेसिव काम मत करो। तो दोस्तों, ये जीवन की ऐसी गलती है जो लगभग हर आम इंसान कर देता है, लेकिन ये बहुत खतरनाक साबित हो सकती है, तो इस गलती से ज़रूर बचो। Thank you.